दोस्तों, हम सब के लिए पूरे हिंदुस्तान की राजनीति को चलाने के तौर तरीके के हिसाब से देखें तो दिल्ली के जनता के हिसाब से देखें तो आज हम सब के लिए एक बहुत बड़ा दिन है ऐसा लग रहा है कि जैसे एक बहुत बड़ा सपना सच हो रहा है आज क्योंकि हम बार-बार कहते रहे हैं और ये बात हमने जब राजनीतिक पार्टी बनाई थी उस दिन भी कही थी कि हम राजनीति करने नहीं राजनीति को बदलने आये हैं और आज राजनीती को बदलने की एक बहुत बड़ी सुरुवाद पटपडगंज विधानसभा के वेस्ट विनोद नगर के E-Block से हो रही है और इस बदली हुई राजनीती के नीम की पहली हीट के रूप में यहाँ पटपडगंज विधानसभा के लोग इकठा हैं दिल्ली क पत्रकार के तमाम वरिष्द अधिकारी यहां ही इकठा हैं यह सफ्ना क्या है जो आज सच हो रहा है क्यों मैं कहरे हूँ कि इतनी बड़ी बात है मैं आपको अपनी छोटी सी घटना बताता हूँ जब मैं पत्रकार था, एक चैनल में काम करता था तो एक अमेरिका से जेनलिस्ट आई वो इंडिया के इंडिया की डेमोक्रिसी पर श्टुडी कर रही थी इंडिया में कैसा लोगतंत्र है उसके यहां कैसा लोगतंत्र है उसने कई महीने जब यहां काम किया तो जब वापस जा रही थी तो मैंने उससे पूछा कि बताओ क्या अंतर है आपकी डेमोकरसी में और हमारी डेमोकरसी में एक लाइन में बताना तो उसने कहा कि आपके यहा अवकात है और Hindustan की देमोक्रिसी में आम आजमी की कोई आखात नहीं है मैंने का ये बात हजम नहीं हुई ठीक से समझाव हो अपने एक लाइन में का था एक लाइन में बोल दी मैं थोड़ा समझाव ये तो बहुत फिलोसिफिकल हो गया तो उसने कहा कि देखो तो आपके देश में, आपकी डेमोक्रेसी में, उसने पहले अपना बताया मुझे, उसने कहा है कि हमारे यहां पे अगर कोई सड़क पे फुटपात भी बनाता है, कोई सड़क पे स्पीड ब्रेकर भी बनाता है, तो दस गर इधर और दस गर इधर पूछता है और उसके बाद कहता है speed breaker बनने वाला है आप लोग सहमत ने तो speed breaker बना देते हैं लेकिन हिंदुस्तान की democracy में अगर कोई बड़ी बात नहीं है जो उसके शब्दों में में बता रहा हूं उसने कहा कि मेरे देश में किसी के घर के सामने अगर को speed breaker भी बनाता है फुटपात भी बनाता है तो 100 गर इधर 50 गर इधर फूच के बनाता है कि भई यहां speed breaker बनाना है बना दें सरकार की ऐसी योजना है लेकिन हिंदुस्तान की democracy में आदमी शाम को घर पे अपने सोएगा और यह संभवे की सुबह को उसको पर्ची मिले घर के दर्वाजे के नीचे से कि सरकार ने तैय किया है कि आपका दर्वाजा बहार से बंद कर दिया जाए आप पिछले दर्वाजे से कोई नए दर्वाजा बना लें अपने घर से निकलने के लिए ये उसने मुझे तुलना करके बताई उसकी अपनी अंडेस्टेंडिंग थी मैं सहमत हो सकता हूँ असहमत हो सकता हूँ उससे लेकिन देश में जो कुछ होते हुए देखते हैं उसमें वो बास सच साबित होती है कहीं बंद कमरों में किसी राजधानी में बैठे हुए किसी बड़े सरकारी दफ्तर में बैठे हुए कुछ बड़े लोग जिसमें कुछ बड़े अफसर और बड़े नेता शामिल होते हैं दिल्ली की जनता के बारे में देश की जनता के बारे में बड़े बड़े फैसले ले लेते हैं और लोगों को पता नहीं चलता हमारे बारे में क्या फैसला लिया गया लोगों से कभी पूशा नहीं जाता है कि हमारे को क्या चाहिए ऐसे धेराओ धारण है इसी पीड़ा को समझते हुए एक बार मैं मध्दिप्रदेश गया मध्दिप्रदेश में एक गाओं में हम बैटए हुए थे वहाँ पर गाओं पंचाहत की meeting हो रही थी जैसे अज पंचाहत हमारी बैटे कर रही है न ऐसे पंचाहत की meeting हो रही थी और उस मीटिंग में कोई प्रजेक्ट आया, उस प्रजेक्ट पे चर्चा हुई और लोग हस पड़े, मैंने का भई क्यों क्या हसे थोड़ा, लोकल डायलेक्ट बोल रहे थे हूँ, मैंने का क्या हुआ हस क्यों रहे हूँ, बोले जी, दिल्ली में बैठे हुए कुछ सरकारी अफसरों ने हमारे लिए गाउं के लिए प्रजेक्ट बेज़ा है, जिसमें लिखा हुआ है कि चार लाग, कुछ 2 लाग रुपे का धा, कि 4 लाग रुपय हम देंगे आपको द्री केंडर की सरकार से और आपको वहां पे पानी इकठा करने का, बारिस का पानी इकठा करनेक के लिए तालाब बनाना है उने गा इची बात है हशे क्यों बोले जी अशने की बात यह है कि हमारे घाओं में तो हमेशा बाढ़ हाई रहती है हमें तो गाओं से पानी बाहर निकालने कि लिए पैसा चाहिए पर दिल्ली में बेटे गुए किसी अफसर को किसी इन सपना आया ह वहां पाइक होगा, उसे लगाओगा की देश के गाउधों को 4-4 वोबै दिये जाने चाहिए। दे दिए. उसने ये भी निसौचा गी जिस गाउं में बाराचेज ही महां नाला बनाने के लिए पैसा जाए। अपाण सन्सीरा क्यूंयरस होगा। दिल्ली में क्योंकि हम लोग बहुत वेस्त रहते हैं, अपनी सरकार, अपनी नौकरियों में, अपनी दुकान चलाने में, अपना व्यापार चलाने में, अपनी जिंदगी में, बहुत आपधापी की जिंदगी है, बहुत बहुत ध्यान नहीं जाता, छोटे कर सुबहों से हम मैंने बता ही ऐसा तो होता ही है लेकिन पूरी की पूरी राजनीती को किस तरह से हमने एक अलग रूप दे रखा है उसकी मैंने एक बानगी आप लोगों के सामने चुनावी बातचीत में दी थी मेरा मन है कि उसको थोड़ा सा रिपीट कर दूँ यहाँ पर आपको याद है मैं पत्रकार था जी न्यूज में एक चैनल में काम करता था पहली तंखा मिली तो मोटर साइकल खरी दी जब मैं वो मुटर साइकल लेकर पिलखुआ जाता था तो पहले सेटरडे को सरमाजाब उसमें पंचर हो गया अब जब पंचर हुआ तो थोड़ी दूर पर मुझे पंचर वाले की दुकान मिल गई मैं खुश हूआ भगवान बड़ा महरवान है साप जहां पर पंचर हुआ चार कदम दूर पंचर वाले की दुकान है अगले से ड़डे को चुटी हुए मैं फिर से पिलखुआ गया फिर से बाइक पंचर हो गई फिर से थोड़ी दूर बात पंचर वाला मिल गया मुझे लगा बहुत बड़िया, मैं कुछ अच्छे करम किया होंगे पिछले जनम में, जब बाइक बाइक पंचर जो लोग चलाते हैं, जो लोग बाइक के पंचर होने का दर्द जानते हैं, इसकोटर वालों को समझ में नहीं आई कि ये बात, तो मुझे लगा बाइक खरी द था, हाईवे पे कीले बखेर देता था, हमारे जैसे लोगों की बाइक पंचर होती थी, हमारे जैसे लोगों की बाइक पंचर होती थी, तो उसकी दुकान चलती थी, फिर वहाँ दुकान सजा के बैड़ जाता था, ये धंदा बना रखा है, ऐसा आप लोगों ने भी कभी लेकिन मैं इसके सारे एक बड़ी बात आपके सामने रखना चाहता हूँ कि हिंदुस्तान की राजनिती को हम लोगों ने पंचर की दुकान बना के रखा हुआ है हम लोगों की जिन्दगी में बहुत सजाज सहय्ज के कीलें बखेरते हैं कीले पहलाते हैं लोगों की जिंदगी में और उसके बाद दुकान सजाके बैठ जाते हैं आईए निता जी की दुकान में आपका स्वागत है आईए राजनिती की दुकान में आपका स्वागत है आईए आपकी गंजिंदगी में पंचर हो गया आपके बच्चे का एडमिशन पंचर हो गया, आएए हमारे यहाँ पंचर लग जाएगा, हम आपके बच्चे का एडिमिशन करा देंगे, आपके पिता जी बीमार हो गया, डेंगो हो गया उनको, बिस्तर नहीं मिल रहा अस्पताल में, चिंता की बात नहीं है, हमारी पंचर की दुकान में आईए, हम पंच का पंचर ठीक कर दें, हमारी जीत इसमें है कि यह जो कीने भिखेर रखी हैं लोगों हमारी जिंदगी में राजनीती वालों ने, बहुत सारे लोगों है, उनको साफ कर दें, हम इसलिए जाडू उठाएए, इसलिए जाडू उठाके चले हैं, तो आज, आज का दिन, कम से क मेरे लिए बहुत बड़े सपने जैसा है, मैंने इसलिए कहा कि वो पीडा कब से चले आ रही है, ज़नलिज्म के जमाने से, जब मैं बाइक चलाता था तब के जमाने से, और बहुत सारे उधारन लगाता है, और ने देखें, मैं पढ़ता रहा हूं, थोड़ा बहुत देख कहती थी मुझसे, उसकी बात सब्द से सही सावित होती हुई दिखती है, लगता है कि दुनिया के जिन देशों को हम तरक्की सुधा देश कहते हैं, हम जिनकी तरक्की सहारे सोच के कहते हैं कि हम अपनी दिल्ली को फलाने मुल्क जैसा बनाना चाहते हैं, हम फलाने शहर जै होते हैं गवर्नेंस में क्या है वहां पर कोई भी बात होती है लोगों से पूछा जाता है बहुत जगे मैं के दक्षिन अफरीका के शहर कैप टाउन में गया जिस घर में मैं रुका हुआ था उस घर की मालकिन मुझे बता रही थी कि मेरे शहर में एक छोटी सी जमीन वहां की सरकार किसी बड़े व्यापारी को देने का मन बना रही है ऐसा उसने मुझे स्टोरी बताई लेकिन साथ साथ उस महिला का confidence देखिया अपने system के प्रती उसने का Manish जी उसने अंग्रे जी में बुला कि government is doing this but I won't let it happen next Wednesday meeting I'll go to town hall meeting and I'll get it stopped अगले बुद्वार को में जाके वहां रुकवा दूंगी उसको कोई जमीन किसी सरकार का विभाग किसी बड़े व्यापारी को बेईमानी के तहत या अपने कि शुरुआत कर रहे हैं आज सुभै ई-ब्लॉक के लोगों ने सोचा तो जरूर होगा कि ई-ब्लॉक में जो कुछ हो रहा है ई-ब्लॉक में जो कुछ हो रहा है आज हम अपनी बैठक में जाएंगे और इसके खिलाफ आवाज उठाएंगे आज हम बताएंगे कि यह सड़ यहां लाना चाहते हैं इस डेमोकरिसी को और आएगा उसकी आज से सुरुवात हो रही है दुनिया में जो कुछ अच्छा हो रहा है उससे हमें सीखना है मैं कॉपी पेस्ट के हमेशा खिलाफ रहा हूं दुनिया में कहीं कुछ अच्छा हो रहा है अमेरिका में कुछ अच् करना है इसलिए हम आज हम पहला प्रियोग यहां पे कर रहे हैं बजट बनाने का और इससे सीखेंगे आज का बजट आज का पहला प्रियोग तो मुझे लगता है हम सब कारों को सही करने के लिए बता दू कि हिंदुस्तान में भी ऐसे डेरों एक्जामपल भरे पड़ें आप कभी गूगल करके देखिए एक वीडियो बनाया था मैंने हिवरे बजार गाउं पर हिवरे बजार गाउं में यह होता था जो हमाज कर रहे हैं उस गाउं के सरपंच न कि पन्चायत में आने वाले बजफ्ट के बारे मैं जेकर एक है ऐलान किया कि घ्को इतना पैसा आता है गाउं के लोग मिल बैठके तेह कर लेंगे पहले क्या करना है बाद में क्या करना है आज वह गाउं ऐसा लगता है जैसे किसी फिल्म के साइट जैसा खूबसूरत क्यों कि वो महलों में लोगों के बीच में बैठके सरपंच फैसले लेता था वहां से हो गया बहुत सारे गाउं के उधारन पड़े शेरों के अलग अलग कौनों के उधारन पड़े लेकिन प्रॉब्लम यह कि यह कौनों में और गाउं में पड़े हुए इनको अगर हमको दे सब्सक्राइब आएंगे, सरकार में आएंगे और राजनीती में भी आए, सरकार में भी आए, सरकार में मंत्री भी बने और आज आके हम इस विवस्था को उस तरफ ले जाने की एक सुरुवात कर रहे हैं और मुझे पूरी उम्मीद है कि यहां से यह ऐसी राजनीती के बदलने का देश के सि इस विस्टम के लिए मेरी कोई आुकात है। ऐसा मैं उम्मीद करता हूँ कि इसकी शुरात हो रही है। यह महला सभा, यह शब्द है। महला सभा कह लिजे। लोकल सभाः कह लिज Après इरीया सभा है। हम रही हैं। आपस में उल्स सभाः क काय है। मैं वह रही हैं। इसकी प्रियोगा को पार्षण किये थे, आपके शुरो California को अगा बने आप तो होगो है। पहले हमने अर्विन भाई ने कुछ प्रियोग दिल्ली में किये थे, कपिल भाई बैठे हैं यहां पर, कपिल की माताजी पार्षद थी रही है, उनके पार्षद जो शेतर होता है, कॉंस्टेंसी होती है, उसमें किये थे, और एक तरलोकपुरी में किये थे, और बहुत सफल है, लोग अक्सर कहते हैं, आप जनता के बीच में फैसला लेने की बात करते हो, जनता कैसे फैसला लेगी, जनता तो लड़ेगी आपस में, मुझे लगता है, जब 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 जनता के बीच फैसला लिया जाता है, तब तब इमानदारी से लिया जाता है, बंद कमरे में लिय हुआ सपरां में महुल patrim में ऊबाध म्यान्य ख़तों है मोले कि मीटिंग में उसने ख़तारि हो जी मेरे महने सराब का थेका खुलना चाहिए महले के लोग बैठे हुए थे, वोटर बैठे हुए थे उस इलाके के, सारे बोले सराब का ठेका हमारे महले में बिलकुल नहीं, हो सकता है वहाँ बैठे हुए लोगों में से बहुत सारे लोग सराब पीते होंगे, लेकिन उसके बावजूद कोई नहीं चाहता कि मेरे महले मे शिराब का जको अगर वहासला बंद कम्रे में होने वाला होता तो सुल दो खोलने वाला व्यक्ति और अफसर और नेता मिल के कुछ ट्रorageंगल बनाते पैसे का लेना देना करते। पड़ेका बुल जाए लेकिन जनता में पैसला हुआ, चलाओं जा बैटूंगा है। यह दो जुने गरी में बबाब बताओ आपके और हमारे पास 50 पेंशन, 50 पेंशन हम दे सकते हैं मौले में, उन्हों ने ये कहा, लेकिन आपके बीच में से कितना गरीब होग है जिसको ये पेंशन दे जाए है, वहां रहा है यकी माने, फुल बिलाके 6 लोगों ने कहा जिए ये गरीब है, इसको पेंशन दे जो जो आपने गरीपी परिभासा बता ही उसके हिसाब से ये 6 लोग गरी में इंपो पेंशन दे दो और हमें से ऐसा मिलिपो है उसमें कहा ली 50 पेंशन थी, इसे हम 6 क्या आप जादर ले ले लो तो गाओं के लोगों ने पैटके मौले के पैटके सोचा, तो एच्छा 4 लोग और है, जो यहां आईटी है, तो भी बहुत दिवें, ऐसे वाले गरीपें जैसे हैं, उनके लिए भी पैंशन सेंक्शन दो, नाओं के लोगों ने और सबसे घरीब लोगों के लिए पैंशन बने, यही काम अधर बंद कमरा हो रहा होता तो नेता जी के रिस्तेदार, नेता जी के सबसे जारे खुरण के लिए पैंशन नहीं दे सकते तो क्या, यह सारी चीजे और पैसे देना, कमिशन खाना यह सब चलता है, लेकिन जनता के बीच जब फैसला होता है, तो वहां कोई कुझाईश नहीं होती इस तरह की बही मानि की, इसलिए हमने कहा कि जनता के बीच फैसला होना चाहिए, तो आज इसकी सुरुवात हम दिल्ली सरकार में आने के बाद से कर रहे हैं, बहुत महत्पूर दिन है, मुझे उम्मीद है कि यहां से हम ऐसी धाराएं लेके चलेंगे, ऐसी सीख लेके चलेंगे, मैं थोड़ा सा पटपडगंज के बारे में बता दूँ, पूरी पटपडगंज विधान सभा को हमने 35 एरियाज में डिवाइड किया है, 35 एरियाज की 35 मीटिंग्स होंगी, आज की मीटिंग जो लोग विजटर के रूप में आए हैं, जो लोग बाहर से आए हैं, उनकी बात अलग है, आज की लोगों को तो यह कहा गया था, अगर आप देखना चाहते हैं कि महले के लोग कैसे फैसला लेते हैं, तो मुख्य रूप से आज की मीटिंग E-Block के लिए है, 35 एसी मीटिंग्स आज के बाद, आज ही दो मीटिंग इसके बाद और होनी है, मयूर विहार फेस्टू की एक म DM साब ने तयारी कर ली है, हमारे अलावा पड़गन्च के अलावा, दिल्ली की 10 और विधानसभाओं में जिसके विधायक आती हमारे यह बैठे हुए हैं, पीछे DM बैठे हुए हैं वहां के, 10 और विधानसभाओं में ये बैठके होनी हैं, इसी तरह से उनके विधानसभा जानते हैं, यहां, एब लोग के लोग बैठ के फैसला करेंगे, कि एब लोग में क्या होना चाहिए, आज हम जब आपके सामने बात रखेंगे, आपको कुछ पर्चियां दी हुई है, एब लोग के लोगों से रिक्वेस्ट है, क्योंकि बीच में अरेंजमेंट किया था आप लोग शान्त रहें, आप लोग उसमें पांठिशिबेट ना करें, सिर्फ देखें, इब लोग के लोगों को फैसला ने दे, आज का फैसला ए ऐडगनेस्बागों का फैसला है, आपके महले में जिस दिन करने का पैसा आपके मेहनत के कमाई से बिलता है तो जो कुछ भी सारा सिस्टम है अधिकारी है नेता है बजट है यह सब आपका है और आपके लिए है आपको तैय करना है कि इसमें क्या होना चाहिए सारा का सारा दिल्ली सरकार के पास करीब हर साल ऐसे तो 40,000 करोड रुपे के करीब रहता है जिसमें हम बैठके इस तरह की प्लानिंग करते हैं अलग अलग विभागों के साथ बात करते हैं सब करते हैं उसमें से कुछ पैसा सारा नहीं कुछ पैसा इस बार 10-11 विधान सभाओं के लिए खर्च किया जाएगा ताकि वहां की जंता बैठके तैय कर सके जब ये प्रियोग सफल होगा एक साल में हमें पूरी उम्मीद है कि प्रियोग के प्रती लोगों की आस्ता बढ़ेगी लोगों का भरोसा इसमें बढ़ेगा अगली बार से अगले साल से अगर ये सफल रहा तो अगले साल से हम सारी विधान सभाओं में इसी तरह का करेंग ऐसा कानून ऐसा बिल लेका आई है विदान सभा में तो दीरे दीरे लंबे समय में ऐसी कलपना कर सकते हैं कि हमारे समय में डेमोक्रसी किसी समय ऐसी होगी लेकिन सुरुआत बजट बनाने से बजट के एक हिस्से को तयार करने से कि e-blog के लोगों को क्या चाहिए e-blog के लोगों की तो आप लोगों को पर्चियं दी गई है e-blog के लोगोंसे रिक्वेस्ट है कि जो अपनी पर्चियं भरबर के यहां दे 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 और उसको लेके हम एक बार देख लेंगे उसमें से कौन सी आपकी शिकायत है और कौन सी आपकी डिमांड है शिकायत और डिमांड में बता दू शिकायत अलग अलग तरीके की हो सकती है डिमांड यह है कि हमारे महले में पैसे से यह किया जाना चाहिए यह शिकायत तो यह भी हो सकती है कि मैं फलाने दफ्तर में जाता हूं, वहां मेरी सुनी नहीं जा रही, तो आप जो लिख के देना चाहते हैं दीजिए, उस पे शिकायतों पर करवा यह लग से करेंगे, प्रजेक्ट जो डिमांड करेंगे, उस पर अलग से यहां पर आपके स इस पाटिसिपेटरी बजेटिंग के प्रयोग में हम पटपडगन को शामिल कर सकें और साथ-साथ, ई-ब्लॉक वेस्ट विनोधनगर को यह मौका मिला कि देश का पहला पाटिसिपेटरी बजेटिंग का प्रयोग, ई-ब्लॉक वेस्ट विनोधनगर से शुरू हो, तो इस